Hello friends, welcome to my channel. Friends देखो, आज एक बहुत ही खूबसूरत सा बॉर्डर पैटर्न बनाना सीखेंगे इस तरह का। देखिए इस तरह से जिगजैग जिगजैग वाला बहुत ही सुंदर लगता है ये लेडीज़ स्वेटर में, कार्डिगन में या गर्ल्स टॉप में आप इस डिज़ाइन को, इस बॉर्डर को अप्लाई कर सकते हो। बहुत ही आसान है, चार पांच सिलाई में ये डिज़ाइन बनके तैयार हो जाता है। और देखिए बहुत ही सुंदर है, उल्टी तरफ से भी ये बहुत खूबसूरत दिखाई देता है, दोनों तरफ से ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर दिखता है। तो फ्रेंड्स इस बॉर्डर डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें फंदे दस के मल्टीपल पे चाहिए और एक फंदा एक्स्ट्रा। देखिए जैसे मैंने इस पे बनाया है तो इस पे मैंने साठ फंदे डाले हैं और एक फंदा एक्स्ट्रा है, सिक्सटी वन स्टिचेज हैं, इकसठ फंदे इस पे हैं। इस पे ये वाला जो है ये मैंने इक्यावन फंदों पे डाला है, फिफ्टी वन स्टिचेस पे। जो एक ये डिज़ाइन है ये दस फंदों का है, दस दस फंदों का ये डिज़ाइन है और एक फंदा एक्स्ट्रा हमें इस डिज़ाइन को बनाने के लिए चाहिए। तो इस तरह से हमने फंदे अपने प्रोजेक्ट पे डालने हैं। देखो मैं आपको ट्वेंटी वन स्टिचेस पे ये डिज़ाइन बना के बताऊंगी। इक्कीस फंदों पे दो डिज़ाइन बनेंगे, एक दो। तो इस पे मैंने इक्कीस फंदे डाले हैं। तो देखिए कई बार हम कुछ लोग जैसे फंदे डालते हैं तो उनका फर्स्ट रो बैक साइड से आता है। तो मेरा भी जब मैंने फंदे डाले तो मेरे फर्स्ट रो बैक साइड से आती है। मैंने एक सिलाई पूरी उल्टी तरफ से उल्टी उल्टी लगा ली है। और अगर किसी का फर्स्ट रो राइट साइड से आता है तो आप सीधा डिज़ाइन स्टार्ट कर सकते हो, क्योंकि ये डिज़ाइन फर्स्ट रो से ही स्टार्ट होगा। तो देखिए फर्स्ट रो में हमने कैसे बनाना है। देखिए पहला फंदा तो हम इस तरह से स्लिप करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे और नौ फंदे सीधे बनाएंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। नौ फंदे सीधे बनाने के बाद एक फंदा हम इस तरह से स्लिप करेंगे, फिर नौ फंदे सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ फंदे सीधे और जो एक फंदा लास्ट में बचेगा इसे हम इस तरह से स्लिप करेंगे। तो ये नौ नौ फंदे डालने हैं, नौ फंदे बुनने हैं, एक फंदा स्लिप करना है, नौ फंदे बुनने हैं, एक फंदा हमने स्लिप करना है। इस तरह से फर्स्ट रो हमने बनानी है, ठीक है। अब देखिए सेकंड रो बैक साइड, उल्टी तरफ से दूसरी सिलाई, उल्टी सिलाई भी हमने फर्स्ट रो जैसे ही बनानी है। पहला फंदा इस तरह से स्लिप करेंगे और धागा हम पीछे कर देंगे। फिर जो ये नौ फंदे हमने सीधे बुने थे उल्टी तरफ से भी इन्हें सीधा ही बनाएंगे। फिर से नौ फंदे सीधे, नौ फंदे सीधे बनाएँगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, नौ फंदे सीधे बनाएँगे और एक फंदा स्लिप करेंगे। जो फंदा हमने सीधी तरफ से स्लिप करा है उसे हमने बैक साइड से स्लिप करना है, लेकिन हम धागा पहले अपनी तरफ कर लेंगे। ये देखिए, ये स्लिप करा था फंदा, अब की बार भी इसे इस तरह से स्लिप करेंगे, ठीक है। फिर से धागा पीछे और नौ फंदे सीधे, दोनों तरफ से हमने सीधा सीधा ही बनाना है। और जो फंदा हमने स्लिप करा है उसे भी हमने, उसे हमने हर बार, आ, मतलब इस बार भी स्लिप ही करना है। तो देखिए नौ फंदे सीधे और लास्ट वाला जो फंदा है इसे स्लिप करेंगे दसवें फंदे को। अब देखिए हमारी थर्ड रो, तीसरी सिलाई सीधी तरफ से। अब देखिए जो फंदा हमने ये स्लिप करा है ना, इसे, इसे सीधा बुनेंगे, ठीक है। और जो ये नौ फंदे हैं जो हमने बुने थे उन्हें हमने डबल इस तरह से दो बार धागा घुमा के सिलाई पे इस तरह से बुनना है। नौ फंदे जो हैं, एक फंदा ये हो गया, दो फंदा, सारे फंदे जो नौ फंदे हैं उन सारे फंदों पे हमने इसी तरह से दो बार धागा घुमा के बनाना है। एक, दो। और जो ये फंदा स्लिप करा हुआ है इसे हम सीधा बनाएंगे। फिर से नौ फंदे, इन नौ फंदों को हमने इस तरह से डबल करके बनाना है। दो बार धागा घुमाएंगे सिलाई पे, इस तरह से बुनेंगे फंदे को और सीधा ही बनाना है। और ये लास्ट का जो हमने स्लिप करा था इसे सीधा बुन देंगे। तो ये देखिए हमारी थर्ड रो इस तरह से बनाएंगे हम। थर्ड रो हमने इस तरह से कंप्लीट करनी है। अब देखिए फोर्थ रो बैक साइड, चौथी सिलाई उल्टी तरफ से। देखिए जो पहला फंदा है इससे तो हम इस तरह से बुनेंगे, ठीक है। इसके बाद हमने चार फंदे यहाँ पे ड्रॉ करने हैं। देखिए कैसे सिलाई, देखिए उंगली पे इस तरह से धागा घुमाएंगे और चार फंदे बनाएंगे इस तरह से। एक फंदा ये हो गया, ठीक है। फिर दूसरा फंदा, दो फंदे, इस तरह से उंगली पे हमने धागा घुमाना है और इस तरह से फंदे बनाने हैं। देखिए तीन फंदे हो गए, फिर ये चार फंदे हो गए, ठीक है। यहाँ पे हमने देखिए ये किनारे वाला फंदा छोड़ के चार फंदे हमने इस तरह से ड्रॉ करने हैं। चार फंदे नए बनाने हैं। और ये जो नौ फंदे हमने डबल करे हुए हैं, इन नौ फंदों को हम पहले इस तरह से खोलेंगे, लूज करेंगे इन्हें। ये नौ फंदे वापस इसी सिलाई पे लेंगे, ये देखिए, और इस तरह से इन नौ फंदों का हम एक फंदा बनाएंगे।
ये नौ फंदे हैं, नौ फंदों का हम एक फंदा यहाँ पे बनाएंगे इस तरह से। फिर हम यहाँ पे चार फंदे ड्रॉ करेंगे। हमने क्योंकि यहाँ पे नौ फंदे बनाने हैं पूरे, तो चार फंदे ये हो गए और ये पांचवा फंदा। फिर चार फंदे हम जब और बनाएंगे तब जाके ये नौ फंदे हमारे कंप्लीट हो जाएंगे। एक, दो, तीन और ये चार। देखिए इस तरह से यहाँ पे हमारे नौ फंदे पूरे हो गए। जो हमारे यहाँ पे जो घटे थे वो पूरे यहाँ पे हो चुके हैं। ये बीच वाला फंदा इसे उल्टा बुनेंगे, फिर से चार फंदे यहाँ पे बनाएंगे। इस तरह से बनाना है, आप ध्यान से देखिएगा। एक, दो, तीन और चार। देखिए चार फंदे यहाँ पे फिर से बन गए हैं। एक, दो, एक, दो, तीन, चार। ठीक है, अब फिर से हम इन नौ फंदों को इस तरह से लूज़ करेंगे। ये नौ फंदे हमने लूज़ करे, वापस हम इसे लेफ्ट नीडल में लेंगे। ये देखिए इस तरह से नौ फंदे हमने वापस ले लिए हैं और इसे उल्टा बुनेंगे। नौ फंदों का हम यहाँ पे एक फंदा बनाएंगे इस तरह से। फिर हम यहाँ पे चार फंदे और डालेंगे तो हमारे ये फंदे नौ फंदे पूरे हो जाएंगे। देखिए चार फंदे हमने इस तरह से बनाना है। एक, दो, तीन और ये चार। लास्ट का फंदा है, इसे हम उल्टा बुनेंगे। ये देखिए इस तरह से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई और ये देखिए डिज़ाइन भी हमारा यहाँ पे बन चुका है। फिर देखिए अब की सिलाई में हमने क्या करना है, सारे फंदे सीधे बुनने हैं, लेकिन बहुत ही केयरफुली बनाना है। इन जो फंदों को हमने डाला है इन्हें बहुत आराम से बनाएंगे, क्योंकि ये फंदे कई बार सिलाई से निकल जाते हैं, तो इन्हें आप आराम से बनाइएगा। पूरी सिलाई हमने सीधी बनानी है, लेकिन इन जो नए फंदे जो हमने ड्रॉ किए हैं, नए फंदे जो बनाए हैं, उन फंदों को बहुत ही आराम से बनाना है ताकि ये सिलाई से गिरे ना। बनाने के बाद हमने इन्हें गिराना है इस तरह से। पहले आप इन्हें इस तरह से लूज़ कर सकते हो, इसके बाद इस तरह से आप बनाइए। सारी सिलाई पूरे फंदे सीधे बनाने हैं हमने।
इस तरह से ये डिज़ाइन कंप्लीट हो गया है। इसके बाद आप इसके ऊपर अपना कोई भी डिज़ाइन अप्लाई कर सकते हो प्रोजेक्ट पे। तो देखो फ्रेंड्स, यही हमने बनाना है और ये जो सिलाइयाँ मैंने आपको बताई है, इनको आप ध्यान से देखिएगा। अगर आपको समझ में नहीं आएगा तो आप दोबारा इस वीडियो को देख सकते हो। बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है। देखिए, आप अपने प्रोजेक्ट पे डालिए और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको डिज़ाइन कैसा लगा। ठीक है, पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिए, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स। Okay, bye bye.